संसद पर हमले की बाईसवीं बरसी पर बड़ी सुरक्षा में चूक, दो युवक विजिटर गैलरी से लोकसभा में कूदे, सदन में पीले रंग की गैस छोड़ी। संसद पर आतंकी हमले की बाईसवीं बरसी पर सदन में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब दर्शक दीर्घा से दो शख्स अचानक नीचे कूद गए। उस समय लोकसभा में भाजपा सांसद सवैगन मुर्मू अपनी बात रख रहे थे। युवकों ने जूते में कुछ स्प्रे टाइप का छिपा रखा था। वह सदन में बेंच पर उछल कूद करने लगे और इस दौरान सदन में पीली गैस फैलने लगी। पूरे सदन में अफरा तफरी का माहौल हो गया। स्पीकर ने सदन की कार्रवाई को दोपहर दो बजे तक स्थगित कर दिया। इसके बाद सांसदों ने उसे पकड़ लिया। कुछ ने इसकी पिटाई भी की। इसके बाद सुरक्षा कर्मियों को सौंप दिया गया। इससे पहले पुरानी संसद की इमारत में 13 दिसंबर 2001 को पाँच आतंकियों ने हमला किया था। इसमें दिल्ली पुलिस के पाँच जवान समेत नौ लोगों की मौत हुई थी। बताया जा रहा है कि जो दो लोग कार्रवाई के दौरान घुसे, उनमें से एक का नाम सागर है। दोनों सांसद के नाम पर लोकसभा विजिटर पास पर आए थे। सदन के अंदर दो लोगों ने धुआँ छोड़ा, वहीं सदन के बाहर एक महिला और पुरुष ने पीले रंग का धुआँ छोड़ा। सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें पकड़कर बाहर किया। इस दौरान ये लोग नारेबाजी करते देखे गए। खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू ने संसद पर हमले की धमकी दी थी। इसके बाद से ही दिल्ली पुलिस अलर्ट पर थी। अमेरिका में रहने वाले पन्नू ने वीडियो जारी करके कहा था कि हम संसद पर हमले की बरसी वाले दिन, यानी 13 दिसंबर या इससे पहले, संसद की नींव हिला देंगे। पन्नू ने संसद पर हमले के दोषी अफजल गुरु के साथ एक पोस्टर जारी किया था। पन्नू का वीडियो सामने आने के बाद दिल्ली पुलिस के एक अधिकारी ने कहा था कि किसी को भी कानून व्यवस्था बिगाड़ने की इजाजत नहीं दी जाएगी। जब संसद चलती है तो हम हाई अलर्ट पर रहते हैं ताकि कोई भी किसी भी तरह की गड़बड़ी ना फैला सके। वहीं इसको लेकर कांग्रेस सांसद कार्ति चिदम्बरम ने कहा, अचानक दो लोग विजिटर गैलरी से लोकसभा में कूदे। दोनों की उम्र 20 साल है। ये लोग कनस्तर लिए हुए थे। इन कनस्तरों में पीले रंग की गैस निकल रही थी। दोनों में से एक व्यक्ति दौड़कर स्पीकर की चेयर के सामने पहुँच गया था। वे कोई नारे लगा रहे थे। आशंका है कि ये गैस जहरीली हो सकती है। 13 दिसंबर 2001 के बाद ये फिर संसद की सुरक्षा में चूक का बड़ा मामला है। अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि दो लोग गैलरी से कूदे, उन्होंने कुछ फेंका, जिससे गैस निकल रही थी। उन्हें सांसदों ने पकड़ लिया और फिर सुरक्षा अधिकारियों ने बाहर कर दिया। यह सुरक्षा में चूक तब हुई जब संसद हमले की बाईसवीं बरसी है। टीएमसी सांसद सुदीप बंदोपाध्याय ने कहा कि यह डरावना अनुभव था। संसद में अचानक दो लोग कूद गए। उनका मकसद क्या था कोई नहीं जानता। वो धमाका कर सकते थे, किसी को गोली मार सकते थे। हम सभी तुरंत सदन से बाहर चले गए, लेकिन यह सुरक्षा की चूक थी। वे धुआं छोड़ने वाले इंस्ट्रूमेंट के साथ कैसे प्रवेश कर सकते हैं? इतना तो तय है कि एक बार फिर से संसद में दो लोगों ने जिस तरह हमला किया, इसको लेकर सभी सांसद डरे हुए हैं और जिस तरह से हमला हुआ है, यह वास्तव में एक सोच विचार का विषय के आखिरकार ऐसे कैसे ये लोग घुस सकते हैं। आप क्या कहते हैं इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, देखते रहिए Sach Ki Aawaz.